नमस्कार, मैं हूं दिव्या और आप सभी का स्वागत है MP news के खास कार्यक्रम न्यूज़ रूम में। मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों पर चर्चा करने के लिए आइए सीधे जुड़ते हैं MP news की टीम से। हमारे साथ मौजूद है सहयोगी संदीप जी। संदीप जी, अगर हम बात करें तो DAVV पर एक महीने से जो संकट चल रहा था वो खत्म हो गया है और पहली बार महिला कुलपति की नियुक्ति की गई है, तो आखिर क्या है पूरी जानकारी बताइए।
जी, निश्चित तौर पर दिव्या, जिस तरीके से आपने कहा है कि एक करीब एक महीने से DAVV में कुलपति को लेकर संकट था, तो वाकई में ये indore के लिए काफ़ी हैराने वाली बात है। और अगर DAVV का इतिहास देखें तो पहली बार जो DAVV है वो बिना कुलपति के एक महीने तक सूनी रही है और एक महीने से करीब बिना कुलपति के चला आ रहा है DAVV को अब एक नया कुलपति मिला है। और बड़ी बात यह है कि भाई जो देवी अहिल्या विश्वविद्यालय है इसमें एक महिला कुलपति की नियुक्ति खत्म हुई, नियुक्ति हुई है। और ऐसे में जिस तरीके से देखा जाए दिव्या कि मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री जीतू पटवारी ने सीईटी परीक्षा में गड़बड़ी को लेकर और जितनी भी अनियमितता आई कुलपतियों, जो पिछले कुलपति थे उनके कार्यकाल में, उन सभी को देखते हुए धारा बावन लगाई थी और उसके बाद कुलपति नरेंद्र धाकड़ को बर्खास्त कर दिया था। और जब धारा बावन लगाई उसके बाद राजभवन और मध्य प्रदेश सरकार के बीच में टकराव की स्थिति देखने को मिली, क्योंकि राज्यपाल आनंदीबेन पटेल जो कि मध्य प्रदेश की पूर्व राज्यपाल रही हैं, वो और मध्य प्रदेश सरकार के बीच में काफ़ी गहमा-गहमी का माहौल रहा और उसी की वजह से कहीं ना कहीं एक महीने तक कुलपति नियुक्ति नहीं हो पाया। अब चूँकि मध्य प्रदेश के राज्यपाल, पूर्व राज्यपाल आनंदीबेन पटेल का ट्रांसफ़र हो गया है और नए राज्यपाल का आया, तो ऐसे में राजभवन से आदेश निकला और gwalior की जो प्रोफेसर हैं रेणु जैन, उनकी नियुक्ति indore देवी अहिल्या विश्वविद्यालय के लिए हुई है और काफ़ी अच्छी प्रोफेसर रही हैं। जब हमारे MP news के रिपोर्टर गो वेंकटेश भार्गव ने जब रेणु जैन से बातचीत की वहाँ पर gwalior में, क्योंकि वो वहाँ की जीवाजी यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर हैं, मैथमेटिक्स की काफ़ी अच्छी प्रोफेसर हैं, और जब हमारे रिपोर्टर ने उनसे बात की, बातचीत की तो काफ़ी शांत और स्वभाव की प्रोफेसर हैं रेणु जैन, और उन्होंने कहा है कि सबसे पहली उनकी जो प्राथमिकता होगी यहाँ पर आने पर तो जो सीईटी का जो गड़बड़ी का जो मामला हुआ और जो बच्चों की पढ़ाई प्रभावित हुई है उसको लेकर व्यवस्थाएं, व्यवस्थाओं को सुधारेंगे। और दूसरी उन्होंने प्राथमिकता बताई है कि जो देवी अहिल्या में जो A A grade plus A plus grade मिलने वाला उसके लिए नेक की टीम आने वाली है। तो सबसे ख़ास जो अहम उनकी प्राथमिकता होगी वो यही होगी कि किस तरीके से वो देवी अहिल्या विश्वविद्यालय को ए प्लस ग्रेड दिलवाएं। तो कहीं ना कहीं पूरी तरीके से अगर देखा जाए तो जो रेणु जैन हैं वो अब कुलपति की कुर्सी संभालने वाली है और उनके कार्यकाल में अब जो है indore का विश्वविद्यालय चलेगा। और यहाँ पर अब देखना होगा किस तरीके से वो व्यवस्थाओं को सुधारती है, किस तरीके से, क्योंकि जब हमारे रिपोर्टर ने ये उनसे प्रश्न किया कि वहाँ पर जो है छात्र नेताओं DAVV N S U I की बात की जाए या ABVP की बात की जाए, काफ़ी आक्रोशित रहते हैं, समय समय पर प्रदर्शन भी करते हैं, तमाम मुद्दे भी रहते हैं जिनको उठाते रह उठाते हुए रहते हैं। तो उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि वो दोनों ही संगठन के जो नेता है, छात्र नेता हैं, उनको बुलाएंगी और उनके साथ तालमेल बैठाकर काम करने की कोशिश करेंगी। तो काफ़ी मैनेजमेंट के तौर पर भी वो देख रही हैं कि किस तरीके से मैनेजमेंट के साथ में DAVV को चलाना। और दूसरी एक और चीज़ ये है दिव्या की जिस तरीके से DAVV की कुलपति के लिए तमाम जो लड़ाई लड़ी गई है, चाहे जो जो शिक्षाविद हैं अजय चौरड़िया, वो कुलपति की नियुक्ति को लेकर लड़ाई लड़ रहे थे, पिछले कई दिनों से आमरण अनशन पर बैठे हुए थे और उन्होंने अन्न पहले अन्न त्यागा, फिर उसके बाद में जल भी त्याग दिया और उसके कई कांग्रेसी कार्यकर्ता हैं वो उन्होंने indore देवी अहिल्या विश्वविद्यालय से भोपाल राजभवन तक पैदल मार्च भी किया है और राजभवन के सामने भी कई आंदोलन धरना प्रदर्शन भी हुए कुलपति को लेकर। तो तमाम धरना प्रदर्शन, आंदोलन और लोगों की, स्टूडेंट्स की, छात्र नेताओं की तमाम मांगों के बाद एक महीने बाद indore विश्वविद्यालय में कुलपति का जो है संकट है खत्म हुआ है। वापस से अब जो विश्वविद्यालय की पढ़ी पढ़ाई है, जो वहाँ का एजुकेशन सिस्टम है, वो ट्रैक पर लौटेगा। जो पढ़ा पढ़ाई की व्यवस्था है वो सुचारू रूप से चलेगी, तो कहीं ना कहीं विद्यार्थियों का भविष्य फिर से रफ्तार पकड़ता हुआ नजर आएगा। और जो अगर कहा जाए कि अभी तक एक महीने से बयालीस सौ फाइलें ऐसी है जो पड़ी हुई है, कुलपति के लिए रास्ता देख रही है, काम नहीं हो पाए हैं, कई काम रुके हैं, कई एग्ज़ाम्स के शेड्यूल्स रुके हुए हैं। तो ऐसे में जैसे ही वो आएंगे तो उनके ऊपर भी जो एक महीने का आ, काम रुका हुआ है उसका प्रेशर तो रहेगा ही, लेकिन अब देखना होगा कि किस तरीके से रेणु जैन आती है तो अपने मैनेजमेंट के तौर पर जो आ, आ, किस तरीके से वो इस काम को निपटाती है। और एक सबसे दिलचस्प बात यह है दिव्या कि हमारे रिपोर्टर को ये बात बताई उन्होंने कि वो कुलपति तो हैं ही, लेकिन वो जब कॉलेज में यहाँ पर DAVV में रहेंगे तो साथ में जो उन्होंने अभी तक करते हुए आई, क्योंकि वो बहुत अच्छे मैंने मैथमेटिक्स की प्रोफेसर रही है, तो उन्होंने ये इच्छा जताई है कि वो पढ़ाना कभी नहीं छोड़ेंगी। तो यानी कि ऐसा हो सकता है, ऐसा देखने को मिल सकता है indore के कॉलेजों में कि जहाँ पर हमारे यूनिवर्सिटी DAVV का कुलपति भी पढ़ाते हुए नज़र आ सकता है, क्योंकि उन्होंने इच्छा जताई है कि मैं खुद कॉलेजों में मैथमेटिक्स पढ़ाऊंगी। तो ये अपने आप में बड़ी बात है कि कुलपति जाकर कॉलेज में पढ़ाएगा। तो अब ये indore के कॉलेजों में ये नज़ारा भी देखा जा सकता है कि कुलपति जो है बच्चों को पढ़ाती हुई भी नज़र आ सकती है।
धन्यवाद संदीप जी। तो फिलहाल जो है रेणु जैन को नया कुलपति बनाया गया है DAVV का, तो अब देखना होगा कि जो एक महीने से काम रुके हुए थे उन्हें वो किस तरीके से मैनेज करती हैं और किस तरीके से जो काम रुके थे उनको रफ्तार में और सही तरीके से उन्हें निपटाएंगी। तो वहीं हम आगे चर्चा करें तो बीजेपी के दो नेता जो हैं कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए हैं, तो कहीं ना कहीं बयानबाजी का दौर जारी है। तो इसी पर हम चर्चा करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं सहयोगी राहुल जी। राहुल जी, देखा जाए तो दो बीजेपी के नेता कांग्रेस में शामिल हो गए हैं, वहीं बीजेपी पार्टी के आला कमान ने पूर्व मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan और गोपाल भार्गव को फटकार भी लगाई है। और देखा जाए तो कहीं ना कहीं Shivraj Singh Chouhan जो सपना देख रहे थे तो उनकी कहीं ना कहीं राह में रोड़ा बन गए हैं बागी नेता। तो आखिर क्या है पूरा मामला?
देखिए, जिस प्रकार से कल पूरे दिन जो विधानसभा का घटनाक्रम चला और विधायक नारायण त्रिपाठी और शरद कौल जो कि भारतीय जनता पार्टी के खेमे से कमलनाथ के खेमे में पहुंच गए हैं, यानी आधिकारिक तौर पर कांग्रेस की सदस्यता तो नहीं ली है, लेकिन अपने बयानों से और अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के जरिए उन्होंने स्पष्ट कर दिया है कि वो अपनी मंशा साफ कर चुके हैं, वो कांग्रेस को समर्थन देंगे। तो ऐसे में कमलनाथ सरकार की जो जो स्थिति है, ताजिया हालात हैं, वो कम से कम इस स्थिति में है कि अब मजबूत हो गए, क्योंकि अब भारतीय जनता पार्टी के पास महज 106 विधायक बचे हैं। ऐसे में जो एक सरकार पर संकट मंडरा रहा था, कहीं ना कहीं उसके लिए सीएम कमलनाथ को राहत की सांस मिली है। लेकिन ये कोई सिर्फ खबर कांग्रेस के लिए नहीं है, ये भारतीय जनता पार्टी के उन तमाम लोगों के लिए भी एक कहीं ना कहीं यूं कहें कि एक झटका है जो कि सीएम बनने के ख्वाब देख रहे थे। और बार-बार अगर बयानबाजी की बात करें तो चाहे हम बात करें Shivraj Singh Chouhan की, चाहे हम बात करें नेता प्रतिपक्ष गोपाल भार्गव की, पूर्व मंत्री नरोत्तम मिश्रा की, या फिर भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव kailash vijayvargiya की, ये वो तमाम चार बड़े नाम हैं जो कि फिलहाल जो है सीएम की कुर्सी के लिए लगातार यूं कहें कि बयानबाजी कर रहे थे। लेकिन ये जो कल घटनाक्रम हुआ है इसने उनकी कलाइयां खोल के रख दी। बार-बार बयान दिए जा रहे थे कि हो सकता है कि हम 24 घंटे में सरकार गिरा दें, बॉस का आदेश हो तो हम सरकार गिरा दें, तमाम तरह की बातें की जा रही थी। लेकिन एक बार फिर सीएम कमलनाथ ने जिस प्रकार से मैनेजमेंट स्किल्स दिखाते हुए भारतीय जनता पार्टी को बड़ा झटका दिया है, ऐसे में अब कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी की जो मुसीबतें हैं वो बढ़ गई है। और मैं ये ऐसा क्यों कहना चाह रहा हूँ, क्योंकि ये बात वो नहीं है कि बीजेपी के गढ़ में सेंध मारी, लेकिन जिस प्रकार से पूरा घटनाक्रम चला, पूरी जिम्मेदारी अगर बात करें तो तीन बार जो कार्यकाल में सीएम रह चुके हैं Shivraj Singh Chouhan, बड़ी जिम्मेदारी उनके कंधों पर थी कि विधायकों को एकजुट रखना है। वहीं विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष की जिम्मेदारी होती कि सभी विधायकों को संगठित होकर विपक्ष की भूमिका निभाए, लेकिन कहीं ना कहीं फेल नजर आए। वहीं राकेश सिंह की बात करें तो पार्टी के बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते विधायकों में सामंजस्य बिठाने की जिम्मेदारी भी उनकी थी, लेकिन कहीं ना कहीं संगठन से लेकर Shivraj Singh Chouhan, नेता प्रतिपक्ष, इन तमाम बड़े नेताओं के दावों की हवा निकल गई, कलाइयां खुल गई। अब ऐसे में सवाल उठता है कि जो Shivraj Singh Chouhan चौथी बार सीएम देखने का सपना, सीएम बनने का सपना देख रहे थे, कहीं ना कहीं उनके सपने पर खलल डालने का काम किया है इन दोनों विधायकों ने, क्योंकि अब जो है अब इनके सपने पे कहीं ना कहीं पानी फिरता हुआ नजर आ रहा है। क्योंकि अगली बार जिस प्रकार से फिलहाल जो लग रहा है कि कमलनाथ सरकार लगातार ये ये दिखाने की कोशिश में है कि वो पांच साल के लिए, आगे क्या होगा ये तो अब वक्त ही बताएगा। कितने विधायक बीजेपी से कांग्रेस में जाएंगे, कांग्रेस से दल बदल कर बीजेपी में आएंगे, तमाम बातें चलेगी, सियासी ड्रामे चलेंगे। लेकिन मैं एक बात स्पष्ट करना चाहूँगा, जो Shivraj Singh Chouhan चौथी बार सीएम बनने के सपने देख रहे थे, उनके लिए एक बुरी खबर है, क्योंकि इन दो विधायकों के जाने से जो एक, एक, एक सियासी हलकों में एक चर्चा चल रही थी कि क्या भारतीय जनता पार्टी कर्नाटक के नाटक के बाद कोई एमपी में सियासी चाल चलेगी, लेकिन ऐसी कोई चाल फिलहाल देखने को नहीं मिली है। लेकिन एक बात मैं स्पष्ट तौर पे कहना चाहूँगा, आप ये तमाम जितने नेता हैं madhya pradesh लेवल के, वो तमाम बयानबाजी तो कर रहे हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात जो गौर करने वाली है, क्या इन तमाम बयानों को लेकर आला कमान ने कोई इनको निर्देशित किया है? लेकिन आला कमान ने साफ तौर पर कह दिया है कि madhya pradesh में फिलहाल उनकी कोई ऐसी मंशा नहीं है कि यहाँ सरकार गिराई जाए और अपनी सरकार बनाई, यानी भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनाई जाए। तो ऐसे में मंथन का विषय है कि जो ये बयानबाजी आए दिन करते हैं, इससे सरकार तो कमज़ोर होती है, वहीं जो तमाम प्रशासनिक अधिकारी हैं उनका जो भरोसा है वो भी डगमगाता है। तो मुझे लगता है कि एक सीएम कमलनाथ ने एक अच्छा जवाब दिया है, लेकिन आखिर कब तक वो अपने विधायकों को संभाल कर रखते हैं, मंत्रिमंडल के विस्तार में क्या कुछ बातें सामने आएगी, और अब जो डैमेज कंट्रोल में जुट गई भारतीय जनता पार्टी वो क्या कुछ रणनीति निकालेगी, इन तमाम बातों पर MP news की लगातार नजरें रहेगी। और मैं आपको एक बात और स्पष्ट करना चाहूंगा कि Shivraj Singh Chouhan के लिए आगामी दिनों में madhya pradesh की राजनीति बहुत कठिन होने वाली है, क्योंकि आप विपक्ष की भूमिका तो निभा सकते हैं, लेकिन दोबारा सत्ता में आना अभी तो फिलहाल मुश्किल लग रहा है। अभी तो भविष्य के गर्त में है कि आखिर क्या सियासी उठापटक होंगे। लेकिन एक बात मैं जानता हूं कि जिस प्रकार से ये पूरा सियासी ड्रामा चला है, कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के उन तमाम बड़े नेताओं के वादों की हवा निकल गई जो लगातार सीएम कमलनाथ को विधानसभा में घेर रहे थे कि हम सरकार गिरा देंगे। तो कुल मिलाकर ये सियासी ड्रामा चल रहा है। अब इस पर हम नजर बनाए हुए हैं कि आखिर क्या कुछ आगे अपडेट आती है और क्या भारतीय जनता पार्टी वार पर पलटवार करती है, क्योंकि नरोत्तम मिश्रा ने कहा है कि ये खेल कांग्रेस ने शुरू किया है लेकिन खत्म हम करेंगे। अब ऐसे में खेल कौन खत्म करेगा और खेल किसने शुरू किया है ये मध्य प्रदेश की जनता जानती है। ऐसे में आगामी दिनों में क्या सियासी उठापटक होती है और कौन जो है बाजी मारता है, तो आने वाले कल में ही स्पष्ट हो पाएगा।
धन्यवाद राहुल जी। तो देखा जाए लगातार मध्य प्रदेश में सियासी ड्रामा चल रहा है, तो अब देखना होगा कि कौन इस खेल में बाजी मारेगा। तो ऐसी ही तमाम बड़ी खबरों से हम आपको अवगत कराते रहेंगे। देखते रहिए MP news Indore. Over to studio.